जी नेंद्र आज का लेक्चर शूरू करेंगे कल थोड़ा क्लास बंद हो गया था अधा गंडा लेक्चर नहीं हो पाया राइट कल का टॉपिक बोलो कुछ क्वेश्चन है हाँ टॉपिक भी याद हो तो टॉपिक याद कर लो तो मैं उसको थोड़ा लेलू इअरी ना nur outta रिष्चर कोई भी परमात्मा कह रहे हैं कि कोई भी क्रिख करने से दुकर होती वह नहीं करने से दुकर में नहीं होती बहरना काम कर लो तो दुख मिने दुखडाई होगा आप कुछ नहीं करोगे तो दुखडाई होगा कुछ नहीं करो कि तो आपके उपर कर्म लगने वाले नहीं है कर्म उस पे ही लगेंगे जो कुछ करने जाएंगे जैसे मैंने पहले ही बुला है कि थोड़ा से भी थोड़ा ड़ोड़ाया थे आप तो तकलीव पर से राइट लाइट, यहां, एटले दोड़्डाया नहीं थवानू, खाली करवा नहीं जवानू, पन साथे रहेलो, जीव, आजू-बाजू मां कोई दूपात हो, तो इने बच्चा वा चोकत जवानू, समझायू? लाइट, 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 एटले तमारामा शक्ती हो, आने तमारे चोकत बच्चा वानू, बागी कोई दापन करवानू, नहीं, कल वही वाद बाद चल रही थी, कि धणेंद्र देव आये, पतमाती देव आये, उन्होंने परमात्मा को मदद की है, समझ में आरा है, उन्होंने उनके कर्मा को घटाने की कोशिश नहीं की, की क्या बताओ, मेगमाली को नहीं भगाया है, राइट? हाँ मेगमाली को नहीं पगाया बस भगवान के नाक और मुव तक पानी आ गया था भगवान सास नहीं ले सकते थे तो भगवान को उपर उठा लिया उत्रा ही किया उनों उनों न सिर्फ उत्रा ही किया मेगमाली समझ गया कि अभी मैं मेरी कोई भी चीज यहां चलेगी नहीं दो लोग आ गें बचाने के लिए थक के चला गया हूँ ना कि अब मन में से गुस्सा खाली हो गया तो अब वो दुबारा तो आएगा नहीं ना बताओ हाँ वो दुबारा नहीं आएगा मतलब क्या कर्म अंदर जितने समय तक रोज भरा हुआ पड़ा होगा ना क्रोध पड़ा होगा ना तब तक वो कर्म फ्लौर पे सत्ता में मतलब वरत्मान में चालू रहेगा ही रहेगा ये बात समझ में आई आपको कोई रोग हुआ है रोग जब तक आपका वेदनिय कर्म खतम नहीं होगा तब तक वो रोग नहीं जाएगा बराबर सब कुछ खतम हो जाने के बावजूत भी आपने दवाई कर लिया, आपने इलाज ठीक से कर लिया, सब ठीक हो गया, लेकिन फिर भी वेद निये करम बाकी है, अभी भी भूगना बाकी है, अभी भी थोड़ा समय और बाकी है, तो kya वो रोक शरी से जाएगा बताओ, तो वो रोक किसके लिए खड़ा है रोक किसके लिए खड़ा है अपना कर्म खतम करने के लिए न तो वो भी कर्म के आधिन हो गया हरे चीज कर्म के आधिन हो गई हरे एक संजोग हरे कर्म कर्म का आना सब कर्म के आधिन है तो आप ये समझ लिजे कि क्रिया करने से दुखदाई होती है अगर सामने कोई अभी ऐसा समय चल रहा हो मेरा शुब समय चल रहा हो और सुबह मैं जाओ जू बीच और कोई आके मेरे को कुछ जादा ही भला बूरा आके बोल के जाए जगडा करे और पचास लोगों को इकठा कर ले तो ये क्रिया चल रही अब उसमें अगर मान लो कि मैं भी सामने थोड़ी जवाब देढ़े देती हूं गुशा कर लेती हूं पटक लेती हूं रोल लेती हूं मैं भी सारा कर्मक कर लेती हूं उसको बुरा बहला बोल देती हूं अब समझे region Ёग हो गई हो गई दुकदाई हुगा न? आगे छलके मान लोकि में कोई क्रिया नहीं करती तो ते तो कुछ नहीं होता है कुछ नहीं होता चुप चाप सुनके निकल जाती तो कुछ भी नहीं होता कुछ भी आगे इसका फली नहीं होता क्योंकि ये फली खतम हो गया होता कर्मा खतम हो गया है बात खतम हो गया आप समिज में आ रहा है आपको कितना इजी है इस चीज को टालना अगर कुछ आपके साथ भला भूरा हो रहा है तो उसको टालना कितना इजी है आप उस समय शानती रखलो चूपो जाओ खड़े हो जाओ साइड में खड़े हो जाओ जो चल रहा है उसको देखो तो होगा क्या पता है एक तो आपका कर्मा खतम भी हो जाएगा दूसरा आप कोई भी क्रिया आपको बाद में दुख भी नहीं देने वाली होगी देखे क्या बता हो नहीं नया कर्मबन भी नहीं होगा तो क्रिया करने से दुख दाई होती है ना करने से वह बिल्कुल दुख कर नहीं होती आप कुछ नहीं करो आप बिल्कुल शांती रहो चूप रहो तो आपको कोई भी की हुई आपकी कृया से बाद में भी दूख नहीं होगा। मतलब आपके द्वारडब की हुई कृया ही दूख है प्रान, भूत, जीवु और सत्व〜 कृया कर शेज़े, डूज़ ह się सत्व कोई भी जीव कोई भी जीव क्रिया करकरते हुए ही क्रिया करकर के ही दुख का अनुभव करते हैं अगर ये प्राण सत्व भूत क्रिया करना ही बंद कर देना बिल्कुल निश्चल हो जाए बिल्कुल ध्यानमगन हो जाए तो वो सारे अपनी दुख की परंपरा को खत नहीं सरते हैं बाकी के एकंद्रिय से चोरेंद्रिय दो पता उसको नहीं पता है और और संद्री औरिया को बागोज है यदू आपने पने कना कर्म तक पहुं पसके समक्राए इसके दलसकive और लेुक ihr क्यों नहीं रख भाता है हैं तो कि अंधर करमव भूग ना बाक Musti ili रख में बता है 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 नहीं जिनको भोगा वली बाकियोगी nंहीं रख पै गा जिनके लुस्हां हिट्ष रख पएगा तो भूगा वली क्थम होने के लिए आपको देरे आदत भी लेनी पड़ेगी baik बोलो अगर आप मेरे चुप हो जाने से या मेरे कुछ ना करने से ही कर्म खतम होता है आज ये एक सुत्र बना दो इस चीज को क्या बना गया सुत्र बना दो कि मेरे कुछ नहीं करने से ही मेरे कर्म खतम हो सकते हैं बस जीव क्रिया करकर के वेदना का अनुभव करता है क्रिया करकर के करकर के उसको खाने की क्रिया करनी पड़ेगी वो करता रहेगा तो जीव मारता रहेगा उसको चलने की क्रिया करनी पड़ेगी वो च कमाने की अर्थ उपार्जन की क्रिया करेगा तो कमाने से भी जीव मरेंगे मरेंगे की नहीं बोलो और खाने की क्रिया करेगा उससे भी जीव मरेंगे उपवास क्यूं बोले हैं ये बताओ चलो परमात मने साड़े बारा वर्ष में खाली तीन सो उन्चास दिन ही खाना लिया है आहर किया है क्यों जरूरत थी क्या नहीं पर इंसा रुखवा वही ना कि अगर वो खाने की क्रिया करेंगे तो भी जीव मरेंगे कि समझ में आ रहा है आप खाना खा रहे हो तो एक इंद्रियों को मारे बगर तो खाना खाओगी भी नहीं कि इंद्रियों तो मरेंगे ही मरेंगे वायू का है मरे अप का है मर्या तेव का है मर्या अन्ने प्रुथवी का है मर्या मर्या के नहीं बद्दा अप का है प्रुथवी का है तेव का है वायू का है वनस्पति का है पांचे मर्या के नहीं बोलो अरे कोई त्रसकाई भी आवी जा अंदर यड़ वीड़ आवी गी तो कोई धन्रेड आवी गया तो त्रसकाई भी मर्या गे नहीं तो पजी सु आ योग्या छे खाऊ पीवो ना एटले पगवान उपास करे जे बाकी सु खारंच उपास करवानू बोलो कम खाएंगे कम जीव मरेंगे कम प्रहशी तो जल्डी मोख्ष होगा बराबर ठीक है तो जीव क्रिया करकर के ही फिर खाने की क्रिया सोने की क्रिया उठने की क्रिया बैटने की क्रिया चलने की क्रिया फिर कमाने की क्रिया पैसा लाना कमाने जाना ट्रावेलिंग करना तो सब क्रिया करकर के ही वेदना कानुभो करता है क्रिया की तो अब जितने जीव मरे उसके लिए उसको वेदना भोगने पड़ी अब क्रिया कितने प्रकार की है परमातमने क्रिया बताई क्रिया दो प्रकार की है कितनी रावन के अलावा बहुत सारे जी वहोंगे वह सारे अस्यमी उगे बराबर उसकी क्रिया और सहीयमी की क्रिया फरक पड़ेगा न तो सहीयमी की क्रिया शुब होती है कम होती है जरूर पड़े तो ही होती है जबकि यह सहीयमी तो सोचेगा ही नहीं सोचेगा, साथ पेडी जितना कमा के बैठेगा, तो भी उसके अंदर से कोई कशाय जाने वला नहीं है, जाने वला है बताओ तो दो क्रिया, क्रिया के दो प्रकार, संयमी की क्रिया और संयमी की क्रिया, बहुत बढ़ी बात है न तो यहां दो नाम दिये हैं एर्यापथी की संप्राई की तो एर्यापथी की किसकी क्रिया होगी सैयमी जी जो अश्ट प्रवचन माता बोलते हैं न जिसको अश्ट प्रवचन माता जो साधू भगवन्त है वो अश्ट प्रवचन माता का पालन करते हैं करते हैं और जो मिठ्यात्वी है वो उनको कोई जैना धर्मय आहिंसा का पालन करना है बोलो नहीं करना है तो उनकी संप्राई की हुई संप्राई का अर्थ क्या संप्राई का अर्थ क्या पता है किसी को ना लिमिटेड नहीं संप्राई का अर्थ ही होते कशा आए सुक्ष्म संप्राई बोला जाता है यादे यादे वो ग्यारवा गुंठाने का नाम क्या है सुक्ष्म संप्राई है की नहीं ग्यारे बारवा का अ superior गुंठाने को नाम है सुक्ष्म संप्राई क्या है संप्राई क अर्थ क्रोध मान मायन वाले सारे क्शा आए तो क्शाई की क्रिया हो जाएगी मिठ्याथमिकी तो और इनकी क्रिया जैना वली हो जाएगे एर्या पति की अस्ट प्रोचन मता जैना धर्म ही है ना वो है ना चलो दो क्रिया की बाते एक जीवे एक समय में दो क्रिया करता है ऐसा कौन कहते हैं नहीं परमत्मा नहीं कह रहे हैं इस प्रकार एक जीवे एक समय में दो क्रिया करता है दो क्रिया क्या होती है सुनिए एक समय में एक क्रिया होगी या दो क्रिया होगी पहले ये बताओ आपको क्या लग रहा है क्या होगी एक पता है परमात्मा ने एक बात समझा ही हमेशा उपयोग एक में ही होता है दो में कभी नहीं होता है राइट उपयोग हमेशा एक में होता है तो एक जीव एक समय में एक ही क्रिया करेगा या वो संप्राई की करेगा या वो मिध्यात्वी की करेगा लेकिन एक जीव एक समय में दो क्रिया करती है ये परमात्मा का मत नहीं है लेकिन अन्यधर्म का मत है किसका मत है ये अन्यधर्म का अन्यधर्म वाली ये कह रहे हैं कि एक जीव एक समय में दो क्रिया करते हैं एर्यापथी की भी करते हैं और संप्राई की भी करते हैं उनका कहना ये है कि वो धरम भी क संभोग से कभी मुक्ति हो पाएगी क्या आप सोचो नहीं भोग करके कभी मुक्त हो पाया इंसान भोग करने के बाद तो और कर्म बांद हो गया तो कर्म कर्म बांद के ज्यादा बांद हो ज्यादा बांद हो ज्यादा बांद हो तो मुक्त हो गया बंदन में आओगे बंधन में आओगे ना तो एक साथ में संप्राई की भी करो और एक साथ में एर्यापती की भी करो तो क्या पॉसिबल है नई तो यह सारा अर Heights धर्म वाले कह रहे हैं कि वे निवन धिक आख्यान करेंगे भाशन करेंगे प्रग्नापन करेंगे प्ररूपन करेंगे मतलब यह इस प्रकार से व्यक्यान करेंगे कि नहीं बताओ रदिश जिन नहीं किया है जहन धरम से बाहर निकलने के बाद किया है इसे वह पहले जहने में इक्षा लिए बाद में उन्होंने कहा कि आराम से खायो भोगो स्वाद ज्यादा लो वह कारियों ज्यादा करो उससे आप उप जाओ और छोड़ो कि यह ले क्या बताओ नई उप जाओ तब छोड़ सकते हो यह वह में दूसरे वह में क्या होगा सोचो यह सोचने जैसी बात, आप अगर आज यह भव में रोज खीर खाओगे, ध्यान से सुनिए, रोज आप कटोरा खीर खाओ, तो एक साल के बाद उप जाओगे आप, राइट? एक साल तक खापाओगे, एक साल के बाद क्या करोगे? भाई अब खीर नहीं खाना है अब आप मुझे खटा चीद दो अभी मिठा बहुत हो गया अब मेरे को नहीं भाता है तो एक साल के बाद आप उप गए और आपने बन किया लेकिन एक साल तक जो उसकी लोलूप था थी जो आपकी इच्छा थी जो कांग्षा मोनिय था वो तो जमा हुआ कि नहीं वह अगले जनम में खड़ा नहीं होगा क्या होगा अब सोची ने यह बात बताई कि भोग करो इतना ज्यादा भोग करो अकरांतिया की तरह भोग करो भोग करते रों करते रों आपका मन भर जाए और आप उसको छोड़ दो तो अब इतना भोग करोगे five साल उसके बाद आप उसे उब तो पांच साल इसाल ,20 तक जो भोग क्या है वह कर्मभंध अगले जनम में बोडित होने वाला आण यह जनम में नहीं लेकिन जनम में जलू ने बाकी होगा तब तो आप उबने वाले नहीं हो तब तो आप जितना जादा भोगो गे दूसरे आपने नया करम बंद वैर्ट किसि बो में नया बानते रहीट लाइद इतना बंदा ओना इतना बंदा अब सो जनम तक नहीं छूटेगा अधिक भूक कर रहे हो रखनत ज्बोग कर रहे हो से हमसेज लोगों से भोक करने बाद सौ भोव में तो सब के साथ आपको करमों की गांठे छोड़ने के लिए जाना पड़ेगा की नहीं तो वो सौ लोगों से भोग के लिए आप जाओगे तो और कितने हजार भोव आप बांदोगे नहीं बताओ है कि बहुत तो क्या है एक भोव में उबने के लिए आप वह al завar करोंगे आप सोचो है है क्या यह सही है है कि यह क Dialog plenty के लिए आप क्यों कर रहे हो कर नहीं कितनी बड़ी गलती होती है इसमें अब यह भो में उब जाओगे यह तो सब पर तब तक क्या जो कर्म बन कर लिया उसका क्या वो तो उदे में आने ही वाल है बाद में ये सारा सत्ता में गया उसका क्या क्या करोगे आप तो भोग नहीं पड़ेगा तो क्या ऐसे अतिरेक या अति भोग करने से आप छूट पाओगे नहीं चूट पाओगे इससे तो अच्छा मतलब यह संप्राई की हुआ ना आप और कशाय बांद रहे हो और कशाय बांद रहे हो यह कार्य करने से सिंपल बात है विशय का भोग करने से अब भ्रह्म का सेवन करने से आप संप्राय कक्षा का संसार का भोग का ही कर्म बन कर रह वह गाद हो जब चुसा उपाँ तो इसमें संप्राइब और ईर्यापति की दो चीज़ वी क्या यह बताओ ले तो दोनों क्रियां तो हुई नहीं खाली संप्राई की हुई ना अगर आप अब्रह्म का सेवन भ्रमेचरे का सेवन कर रहे हो आप किसी mountain कोई भोग नहीं कर रहे हो अखनियान मज करिया और आप अपने कर्म घटा रहे हो तो आप खाली अधर्या-प्ती की आप अब संप्राई की हो रही है क्या नहीं हो रही है मतलब एक समय में एक ही उप्योग रहता है किसी भी जीव का जब वो एर्यापती की बांध रहा है तब वो संप्राई की नहीं बांथा जब वो संप्राई की बांध रहा है तब वो एर्यापती की नहीं बांथा अब दोनों ध लग रहा है कि दोनों एर्यापति की और ये दोनों क्रिया एक साथ हो सकती है आपको यही लग रहा है ना कि एक समय में एक ही क्रिया लगेगी बराबर तो जिस समय ये परमात्मा कह रहे हैं कि जो ऐसा कहते हैं कि एक जीव एक समय में दो क्रिया करता है वो एरयापती की भी करता है और सांपराई की भी करता है जो ऐसा कह रहे हैं वो मिथ्या कह रहे हैं भगवान कह रहे हैं ये गलत है ये गलत है एक जीव एक समय में द धो क्रिया कर रहा है वह बाती गलत भगवान कहा है कि मैं इस प्रकार से यह बात को अख्यान भाशन अर प्रणापन करता हुं कि एक जीव एक समय में एक ही क्रिया करता है या तो वह एर्या पती की करता है यह वह संप्राइड की करता है बराबर और जिस समय वो एर्यापति की करता है उस समय वो संप्राई की का बंद नहीं करता जिस समय वो संप्राई की करता है उस समय वो एर्यापति की का बंद नहीं करता ठीक है ठीक है, क्लियर हुआ, कोई प्रश्ना है, बोलो प्रश्ना है कि समध में आ गया हाँ, बहुत अच्छा था, समध एकदम क्लियर थे एकदम क्लियर थे, बहुत सरसत्तु हो, समझ हो, बहुत जरूरी जा कभी भी हम लोग एक समय में दो जगा उपयोग करी नहीं सकते कोई नहीं कर सकता, कोई जीव नहीं कर सकते, बराबर कभी नहीं कर सकता, आओ अब दूसरा प्रश्ना, नरग गती कितने समय तक उपाद से विरहीत रती है तो भगवान कह रहे हैं, जगन यसे एक ही समय, मतलब एक समय तक शांती रही, दूसरे ही समय में जीव नरग में जाना शुरू कर लेगा, मतलब प्रती एक समय में जीव नरग में जा रहा है, बराबर ज्यादा से ज्यादा एक समय छोड़ेगा बस, एक समय के बाद दूसरा जाएगा, और उतकुरूष्ट से खाली बारा मुहूर्थ, बारा मुहूर्थ मतलब अधा दिन से भी कम हुआ, दिन के 30 मूरत है तो 12 मूरत का मतलब कितने घंटे हुए आप सोचो आठ गंटे आठ गंटे उत्कुरूष्ट से आठ गंटे तक ही एक आज एक जीव अभी गये हैं तो आठ गंटे के बाद दूसरे जा सकते हैं पर आठ गंटे भी कम है क्या कंटीन्यू नरक में जीव जा रह समझ में कितने फास्ट और कितने ज्यादा जीव जाते हूंगे समझ में आ रहा है कि जलो अब भगवान राजग्रू नगरी में आए हैं और परिशद बैठी है वहां परमात्माने धर्म कहा और धर्म में स्वासो छवास पद कहा है अब हम आप जो दूसरा शतक पर आगए अब आप दूसरे शतक में आये हो तो दूसरे शतक में उच्वास दिश्वास की बात की है स्वासो छवास पदार है गवतम सामी का प्रशन है इंद्रपुति अनगार उनका प्रशन है कि हे भगवान जो बेंद्रिय तेंद्रिय चाओरिंद्रिय और पंचेंद्रिय जीव है उनके आन अपान उच्वास निश्वास क्या हम जानते हैं क्या हम देख सकते हैं हम जान सकते हैं बेंद्रिय, तेंद्रिय, चौरेंद्रिय, पंचिंद्रिय की बात की है और पृत्वी अप, तेव, वायू, वनस्पती सब एकेंद्रिय जीव है उनके भी आन, अपान, उच्छवास, निश्वास को हम ना जान सकते हैं ना देख सकते हैं तो क्या ये जीव आन, अपान, उच शवास और निश्वास करते हैं क्या गवान को ये प्रश्न पूचा डेकि ब्रियर के तो आपको पता चल जाएगा ये जिन्दा है राइट ये खायरे ये स्वास कर रहे है जो खारे वो चोटे से बड़े भी हो रहे हैं लेकिन एक अन्धरे का तो हमको मालूम इनी है अब एक इंद्र्या के अंदर की एक जिवुका शरीर ही नहीं देख सकते है तो वह सास ले रहे आपको कीसे मालूम पड़ेगा वो बड़ा हू भगवान ने जवब दिया कि हां ये एकेंद्री के जीव भी आन अपान स्वासोच्वास और निश्वास करते हैं तो अगर करते हैं तो किस चीज का करते हैं पता ये शंका आएगी ना कि किस चीज का वो खाएंगे कैसे करेंगे वो कैसे स्वासोच्वास लेंगे तो भगवा यानि कि उनके शरीर से वो अनन्त प्रदेशी है अनन्त प्रदेशी है कि नहीं पूरा समंदर का पानी है वो एक बिंदू पानी में जो जितने जीवे सब के लिए वो समंदर उनका प्रदेश हो गया वो एक जगा तो रुकेगा नहीं पानी का बिंदु बोलो वो जीव एक जगा तो रुकेगा नहीं नदी होगा तो भी अनन्त प्रदेश ही हो गया क्षेत्र की अपेक्षा से भी असंख्य प्रदेश हो गया खट्विक अपर isol Smokhani प्रण काल थे 되면 कैप की सूअरे किसी भी स्थिती भाला हो गया हूँ आँचाल की अपरेक्षा से यह जीव है वह कम से कम 20 जार से 25а जार वर्ष तक एक यह जगा पर रहते हैं रहते न तो काल की अपएक्षा स्वेशियों की dhat ay our होते हैं ठोल की किसे भी स्थीती वाले और भाव की अपेक्षा से उनके अंदर के जो मार जीम के जो सबसे वह यूक्त है बराबर उनका पानी का रंग है है कि नहीं है कोई समुंदर में निला पानी है कोई समुंदर का काला पानी है कोई नदी का मिठा पानी है कोई नदी का काला पानी है कि नहीं है तो सब के मिठी के भी अलग-अलग स्वाद है कोई लाल मिठी कोई काली मिठी कोई चिकनी मिठी तो वर्ण गंदर अससपर्श अ नाग दिखेगी लेकिन गैस की फ्लेम कितनी बड़ी आएगी मशाल घी आप दिया करोगे तो उसकी फ्लेम इतनी उची जाएगी कोईले में जाएगी क्या कोईले में नहीं जा सकती राइट राइट तो इस प्रकार से भाव की अपेक्षा से ये वर्ण, घंध, रस, पर्श, यूक्त, पुद्गल, द्रव्य का आन, अपान, उच्छवास और निश्वास जरूर करते हैं और ये भाव के अपेक्षा से जो जो वर्ण यूकत पुद्गल रव्य है उसके हिसाब से वो करेंगे अब क्या उनका एक वर्ण एक वर्ण, दो वर्ण, तीन, चार या पांच, पांच वर्ण होते हैं टोटल, तो पांच वर्ण युक्त पुद्गल्द रव्यों का आन अपन उच्छवास और निश्वास करते हैं, हो गया, एक ही वर्ण का करते हैं, या पांच वर्ण का करते हैं, तो पांचों का, तो उच्वास और निस्वास करेंगे पांचों वर्णका करेंगे बराबर ये स्थान मार्गना की तरफ से स्थान में ये हो गया विधान मार्गना की अपेक्षा से काला करंग यानी की कुरुष्ण वर्ण बराबर कुरुष्ण नील कापोत से लेके शुकल वर्ण छे वर्ण तक कि पुद्गरों का यह भाव की अपसे को यह कह बहुतना रह नेत्अ कि आएगा द्रुव्य मेशन से भी आएगा और भाव से भी आएगा ना लेश। ऐसे भी आएगा की नहीं आज अगर आप एकेंद्रिय जीवों की द्रव्य कलर देखोगे शरीर का तो वह द्रव्य से अप्रेक्षा आ गया पर भाव की अप्रेक्षा से तो उनका अंदर का सभा भी दिखा जाएगा ना किस लेश्या के हैं वो ठीक है तो विधान मारगणा की अप्रेक्षा से क्रुष्ण से लेके शुक्ल छे लेश्या तक वो पुद्ग लोग द्रव्यों का आनपान उच्वास निस्वास करते हैं जैसी जैसी उनकी लेश्या वैसे वैसे वो आहार करेंगे बराबर अब यह जीती स्याश्या से करेंगे तो शेति हो जाएक व्यातत weren णहों तो चेह प्राइशा है तो नीचे से भी करेनेगा जारों प्रेश करेना उसे वो पान अपान उच्छवास और निश्वास करेंगे और अगर कहीं से व्यागा तो कोई दिशा से उनके कर्मबन ना हो तो नीचे की दिशा से ही करेंगे तो लिमिटिड आ जाएगी उसको तो कदाची चार दिशा, कदाची पांच, कदाची तीन अगर खाली नीचे करेगा तो भी तीन दिशा तो आनी आनी बराबर अब नारकी का जीव किस प्रकार से आन अपन स्वास हो द नी स्वास आन अपन का अर्थ है, पान अपन, खाना पीना, समझ में आ रहा है आहर लेना और स्वास हो च्वास, दो ही चीज करेगे ना कोई भी जीव तीसरी जीज तो वो करेगा नी खाएगा पीएगा और खाएगा पीएगा करम बन उस्वास और निस्वास, दो चाही चीज़ करेगा वो खली, अब वायू काय जीव की बात किये, क्या वायू काय का आन अपन उस्वास निस्वास भी करते हैं, बोलो करते हैं कि नहीं, आप क्या बोलोगे, करेंगे कि नहीं, करेंगे, कि इंद्रिय सब जीव करेंगे, तो वा सामान्य जी और एकेंद्रिय जी ओके वायू काई भी खाई ले हवा माती एन तो हवा माती जेने पाणी वाणी बद्धू मड़ी जे आपड़ा हवाम ऑक्सिजन बद्धू जोई जे आपड़ी हवामा एच्टू ओ होई छे के नहीं हाँ एनो जाहार पान अन अपन बनने प्रुत्विगाई भी करशे जो तम्हें गणिवार अमूग जमीनों पर पाणी नाखो एपली भीनी माती ने बद्धू से बद्धू पाणी सोखी लेशे तैने पोता ना शरीर ना सर्व प्रदिशोथी सोखी लिदू ने अई गणी जगे भेजवाणों वातावरन मा होई चे वातावरन मा बेज आः गर्मी बेज वदी जाए वर्सात पड़ेदीने बफारों वदी जाए तो तमारों बदाना परसेवा केटलों बाहर आवे तो यह वा एक हाई ले के नहीं? अटला बता लोगों ना परसेवा बार आवे आवे चाने? तो तम्हें पंखा नीचे बैसो जो के बार खुल्ला मा फरो जो तो यह बदू सोखी ले चे? यह सोखी ले चे? अहार था जाये चे? थाई जाये थाई तो वायू काय भी इस प्रकार से लेते हैं तो अब वायू काय का सवाल आया एक और कि क्या वायू काय जीव वायू काय में ही अनेक लाख बार मरमर के वापस उत्पन होते हैं इसलिए उनकी आयू जगन्य से कुछ एक अंतरमूर तक और तालीस मिर तक और उत्कृष्ट से इकीस जार वर्ष्टक होती है होती है ना? 21-22 जार वर्ष्टक होती है कि नहीं? होती है होती है तो 22 जार वर्ष्ट तक वही पे जिंदा रहेगा वापस मरेगा वापस जिएगा कि नहीं वह जगा बदलेगा ही ना? योनी नहीं बदलेगा हो तो 22 जार वर्ष्ट में तो अनेक लाख बार जन्नम मरन करेगा करेगा कि नहीं? दरेगा ऐसा तो है नहीं उसको पांच साल दस साल के आयू मिलती है मिलती है क्या शरीर तो सुक्षम ही है आओ आओ क्या वायू का एक जी उस प्राइब स्पुरूष्ट होकर मरता है या स्पुरूष्ट होकर मरता है वह स्पुरूष्ट होकर मरता है स्पुरूष्ट होकर मरता है स्पुरूष्ट का मतलब वह स्पुरूष्ट रेकर कभी नहीं मरता है क्या वायू का एक हाँ स्पुरूष्ट है स्पर्शीत शरीर माथी प्राण छूटे ने तो स्पर्शीत थाई ने मर्यों ने जो अवे समझ आ जो आपका इछे पानी छे पानी ने जारत में उकाड़ो छो तो ए जीव स्पर्शीत थाई ने बाहर निकर से ने पानी ने तमें मैं आमा थी लिधू आमा पानी लिधू तो आमा थी जीव स्पर्शीत थाई ने पानी अंदर जुरो छे ने पाणी ना एक टिपा मा तो असंख्य जीवो छे तो इस परशी थैनेज रहला चाने पाणी ने तो मरसे भी अंदर ने बार निकड़ी न मरसे उतो बनवान नथी समझायू तो आ बद्धा जीवो एकेंद्री बद्धा जीवो परशी थैनेज मरे आपने थीवित मरिये बार निकली ने आत्मा बार निकली ने शरीर छोड़े शरीर ने बालवू पड़े खतम करूपडे 21, 23, 24, 25 बद्दानी जीवु करनके शरीर 23 इंदरीय मड़ी हो जए वायुका रहने के मड़ी हो नठी समझायू वायुका रहले शरील लई नठी मरवान॓ करनके यहा तो विज Бजासं के जीवा पड़ेलाँच वहा अंदर जमरी बार निकल से सम्झाइजे या गणीत पांच मा बुद के शेंग करने एले इनु पोतानू नथी ये लईने बार निकड़े सम्झाइजे आर उम्मा जिटला मी वायू काईना जीवस से एमा थी कोई जीवने मरवानू काईमा आभी गयो तो ये अंदर शरीर पोतानू छोड़ी ने परशी ने द मरीन पोते बार निकड़ीजे ये शरीर साथे ले इन तो नहीं जाए ने ये शरीर अलग तो थावानू न थी ना आपणी जेम आपणे मरे लुए तो शरीर ना बाई नाकिये बरोबत के दाटी देए पन वायू काई कई आम अपणे कई काम अधी बदा वायू काई बदा मरी गया आवे पाणी ने सुक्वी दो दाटी दो बाई दो ये उतो बनव वायू का बदाज स्प्रोश्ट धहिने मरे छे अ स्प्रूश्ट धहिने नई संजयो क्या वो जीव शरीर निश्क्रमण करता है स शरीर निश्क्रमण तो यां वो सर शरीर निश्कृ्मण करता है और शरीर निश्कृ पर दौता है कौन सी सी अपेक्शम्हे। नो वायू का एक जीव। उसके कितने शरीर है। बोलो कितने शरीर है। दो नहीं, दो तो नहीं होंगे, देखो गिनो, आप गिनो तो मालूम पड़ जाएगा, सबसे पहले ओधारिक शरीर आएगा, ओधारिक तो आना ही आना है ना हमरे जैसा, फिर वायू का एके और क्या वायू वैकरिय रूप भी बनाता है, पता है ना, वंटोडिया और ये सब हाँ, तो वैकरिय है शरीर, उसके बाद तेजस और कार्मन तो सब में होता है, हर एक जीवें होता है ना, तो चार शरीर, वायू काई के पास कितना शरीर, प्रूथी काई पास चार नहीं है, उसके पास तीनी है, कितने हैं, ओधारिक, तेजस और कार्मन, उसके पास कोई व पानी के जीव खाली वायू के पास ही है बस ओके तो ये वायू का एक जीव उसके पास शरीर है वेकरिय शरीर है और अधारिक भी है तो वो सर शरीर निश्क्रमन करता है और शरीर निश्क्रमन करता है, बराबर आओ अब मुरूत आदी निर्ग्रंत पद, अभी सादू मात्माओं का पद है ये, ध्यान से सुनो जिसने भोका निरोध नहीं किया हो समझाईजे भोका निरोध नहीं किया याचित भोजी निर्ग्रंद जो मांग के खाने वाले ऐसे सादू गोचरी वाले सादू उसने भोका निरोध नहीं किया और भोके विस्तार का भी निरोध नहीं किया भोका निरोध कैसे होगा बताओ भोके विस्तार का निरोध कैसे होगा बताओ ग्रम्मा चलिए नई भव का निरोध मतलव आपकी भव गिन्ती सुरू हो जाए तबी निरोध principalmente नां जफ़ीonton लिम्टिशनम चांगे के अउप संम्य में कुछ गज़ी जिस दुए जिस्य फीट गेंда हो आगि सम्यक दर्शन आये तब क्यों इतनी बड़ी गलती कर रहे हो भव गिंती कब होगी बन सम्यक दर्शन के बाद लिमीटेड हो गए ना भगवान को पहले ही नौईसार के भव में सम्यक दर्शन मिला तो 27 भव लिमीटेड हो गए तो आप सोचो कि भगवान ने अपने भव का न सम्यक दर्शन के बाद तो अब भव के विस्तार का भी निरोध हो गया उससे अब विस्तार नहीं होगा अब आपका भव अटक गए 27 में मोक्ष नक्की पाशनाद बगवन को नेमनाद बगवन को 9 भव में ही नक्की है ना आदिनाद बगवन को 12 में ही नक्की सम्यक आने के लिएकित बाद तो ये सबने भौका निरोद किया क्या बोलोगे और भौके विस्तार का निरोद अगय समेट दर्शन नहीं आया तब तक तो उनका भौ बहुत ही विस्तार में था आप सोचो खाली यही उतसर पिणी में आदेशवर भगवान ने अपने भोका निरोध कर लिया मतलब उन्होंने ये मुक्ति कर ली मुक्ति प्राप्त कर ली तो इससे पहले अनन्द उत्सरविणी तक वो भढ़के है कि नहीं भढ़के है तो ये अनन्द उत्सरविणी तक वो निरोध नहीं कर पाई इसलिए भढ़के न और जब निरोध कि तो जिसने संसार को प्रहीण नहीं किया और संसार Ν्य करम को भी प्रहीण नहीं किया। जिसने मैं फिर से बोल रहे हूँ सब चीज ध्यान से सुनिये चारपन चीज बता ही है वो सारी चीज सम्यक और मिध्यात्वी के लिए ही लिस्ट में जाएगी आदा सम्यक में आदा मिध्यात्वी में कैसे भौ का निरोद नहीं किया है और भो के विस्तार का निरोद नहीं किया तो ये किस में जाएगा मिठ्यत्व में जाएगा और भो का निरोद किया भो के विस्तार का निरोद किया ये किस में जाएगा समयक दर्शन में जिसने संसार को प्रहिण नहीं किया संसार वेदनिय कर्म को प्रहिण नहीं किया किसमें जाएगा मिठ्यात्व में जिसने संसार को प्रहिण कर लिया जिसने संसार वेदनिय कर्म को प्रहिण कर लिया वो सम्यक दुशन जिसने संसार को व्युचिन नहीं किया मतलब छिन भिन व्यिच्शिन नहीं किया और संसार विदनिय कर्म को भी व्यिच्शिन कर दिया और संसार को ही विच्छिन न कर दिया है वो सम्यक दर्शन में बरावर जिसने अपना प्रयोजन सिद्ध ही नहीं किया है और प्रयोजन पूर्ति के लिए कोई भी करणी है कार्या को नहीं किया है कहां जाएगा मिठ्यात्व में अपने आपने कोई अपना सिद्ध रखा ही नहीं प्रयोजन ही नहीं रखा है कि आपको क्या करना आप बस आते हैं आएंगे चलो जी लो जो मिले वो खापी लो और वहां से मरने के बाद समय आ जाए तब मर लो तो आपने कुछ भी किया क्या प्रयोजन पू जो समय दर्शी नहीं है जो मिठ्यात्विय जो अभी भी भव भ्रमन में भटक रहा है जिसने भव का निरोध नहीं किया भव के विस्तार का निरोध नहीं किया संसार को प्रहिंड नहीं किया और वेदनिय कर्म को भी प्रहिंड नहीं किया संसार को विचिन नहीं किया संसा संसार में भटकता रहेगा तो संसार वेदनिय कर्म को भी जिसने विचिन नहीं किया है जिसने अपना प्रयोजन सिद्ध नहीं किया प्रयोजन पूर्ति के लिए करणिय कार्यों को भी उसने सिद्ध नहीं किया समझ में आ तो क्या वो फिर से तीरियन चादी रूपों को ही प्राप्त करता है ये प्रशना है अब समझ में आ रहा है अगर आप limitations में नहीं आओगे और आप ये सारी चीज संसार को ना प्रहिन करोगे ना उसको short करोगे ना भोके विस्तार को घटाओगे आप ये कुछ नहीं करोगे त जिसने दिक्षा ली है और दिक्षा लेने के बाद अगर वो अपने संसार का ये दिक्षा लेने के बाद की बात है दिक्षा नहीं लेने वाला तो ऐसे ही भटकता रहेगा समझ में आ रहा है हां वो तो ऐसे भी भटकता रहने वाला है पर आपने दिक्षा लेने के बाद भ ना भोके विस्तार का निरोद करोगे, कुछ नहीं करोगे, संसार को प्रहिण नहीं करोगे, वेदनिय कर्म को प्रहिण नहीं करोगे, मतलब घटाओगे नहीं, संसार को व्युचिन नहीं करोगे, उसको चिन भीन नहीं करोगे, आप अपने राग द्वेश कशय को तार तार ऐसे ही बंधा हुआ मुठी में आप रखोगे सारे सब को जीवित रखोगे आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रही हूं संसार से मुक्ति का प्रयोजन सिद्ध नहीं करोगे प्रयोजन सिद्ध मुक्ति के लिए कोई करणी या कारिय भी नहीं करोगे तो बार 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 तीरियंचादी इत्थन्थ इत्थन्थ यानि की 84 लाख जीव यूनी सबको बार बार प्राप्त करोगे समझ में आया भगवन क्या कह रहे है ये जीव संसार में क्यों भटकता रहता है समझ में आया खाली संसार को ना घटाने से भव का निरोध नहीं करने से उसको पता ही नहीं है भव को कैसे घटाया जाए तो निरोध भी नहीं करेगा पता होगा तुभी मौज मजा करता रहेगा मेरे को क्या घटा के क्या करना है मानता ही नहीं कि भोगा निरोद होता है पर्भव मानेगा ही नहीं कहां से निरोद करेगा सोचो समझ में आरी यह बात पर्भव को मानेगा तो निरोद करेगा पर्भव को मानेगा ही नहीं कहां से वो उसको बचाने की या घटाने की कोशिश करेगा बोलो आत्मा अंदर है वो ही नहीं मानेगा आत्मा मानेगा तो पर्भव मानेगा ना आत्मा मानेगा तो पर्भव नहीं मानेगा यहां से जीव कहां जाता है किसने देखा है तो क्या होगा समझ रहे हो आप बोलो अब ये किस सब्द के द्वारा वाच्चे होता है तो भूत सब्द के द्वारा प्राण शब्द, जीव शब्द, सत्व शब्द, आप आत्मा को कैसे बोलोगे अंदर पड़ाय वो क्या है अंदर पड़ा है वो भूत प्राण जीव सत्व सब चीज है की नहीं अच्छा भूत प्राण जीव सत्व ये तो सामान्य शब्द है अगर उसको आप बहुत ही अच्छा या बढ़िया या मोक्स से जल्दी छूटने वाला समझना चाहो तो क्या शब्द दोगे विग्ण बोलोगे ना विग्ण यानी ज्यानी अंदर पड़ा है वो ज्यानी है और वेद अंदर पड़ा है वो वेद है वेद का ज्यान है उसको क्या बोलोगे वेद अंदर पड़ा है वो वेदी है तब ही वो स्त्री वेद पुरुष वेद नपुन्सक वेद धारन कर रहा है अब उसको निर्वेदी है अंदर पड़ा है वो कौन है निर्वेदी है अब निर्वेदी को वापस निर्वेदी कराना होगा अगर वो वेद के मामले में उसको समझ में आएगा तो ही वो निर्वेदी होगा ना कैसे निर्वेदी हो पाएगा बताओ जब उसको ज्ञान होगा वेद का ज्ञान होगा तो ही वो निर्वेदी होगा न स्त्री वेद पुरूर श्वेद नपुन्सक वेद अगर इसका ज्ञान ही नहीं है तो आप अपने आत्मा को ये तीन वेद से मुक्त करा पाओगे बताओ नहीं, नहीं कर अपाओ, नहीं कर अपाओ, बराबर, अब वो की सपेक्षा से प्राण कहा जाएगा, भूत कहा जाएगा, जीव कहा जाएगा, की सपेक्षा से, क्योंकि वो पान, पान, उच्वास, निस्वास तो करता ही है, करता है कि नहीं तब ही प्राण है ना स्वास उच्छवा से तब तक ही वो जीवित है प्राण है जैसे ही स्वास बंद हो गया डैड़ बोड़ी हो गई मतलब अंदर से जीव निकल गया कुछ तो था ना अंदर कोई ना मने ना आत्मा है तो उसको समझाओ कि अभी अभी बोल चाल करने वाला आदमी जब मर जाएगा चुप चाप डैड़ बोड़ी की तरह पड़ा रहेगा तो अंदर से कुछ तो बाहर निकला ना अंदर कोई तो था ना जो उसको जिंदा रख रहा था करण को बूलो जो अंदर था वो सांस ले रहा था अगर वो बिल का रदे बंध हो गया कोई और रबने को सब्रलाइब कोई था कोई होगा तो यह है कि रद रह आ है है कि नहीं ऑर लेकिन तो चाल मित मैं एप मैं ना सब्सकोर दोनेसाने और रहा ऋंय Connect करने तो ऐसे भी साबित हो जाता है कि अंदर कुछ है शरीर में जो डैड़ बोड़ी बनाता है ये शरीर को अभी मैं बात कर रही हूं मेरे को मेरे से बुलवाता है मेरे से ग्यान लेनी की कैपेसिटी देता है जब मैं अंदर से वो बाहर निकल गया तो डैड़ बोड़ी हो जाए तो अब जो है जो है वो ही ध्यान से सुनिए वो ही शुप कर्म भी वो ही करेगा कर्म बंद कौन कराएगा आपका शरीर तो नहीं ना मैं मेरे बिंदू के अंदर जो आत्मा बिंदू की आत्मा पड़ी है बिंदू के शरीर में अभी वो साठ साल की हो गई तो साठ साल तक जितने भी शुप कर्म किये क्या शरीर ने किये है तो शरीर को लगेगा कया ये सारा और जितने भी अशुप किये है वो कौन भोगेगा शरीर भोगेगा कि आत्मा भोगेगा तो करने वाला कौन आत्मा आत्म आप दूसरे भोव में भोगेगा वोई किया भी उसने और भोगेगा भी उसने वोई बोलो समझ में आ रहा है हाँ ठीक है तो इसलिए जीव शब्द द्वारा वो वाच्य होता है वाच्य वो अशुब कर्म भी करता है शुब कर्म भी करता है निरंजन निराकार नथी बेन आपद्धा करम आत्माँज करे छे नात्माँज भोगवे छे तुमाँज बहुत आप समझी ले छे एक वात समझी ले छे आत्मा ने आत्मा ने आत्मा निरंजन निराकर हुआ छता संसार में रहे से आत्मा संसार माने संसार मा भी रह शकेछे एयांति एनो दो परीनो क्यारे मोक्ष बंडा से Ayam समझाएच या बात तो निरंजन निराकार क्या थी लाग से आत्मा इन्हों अर्था सू करवानों खबर जे मोख्ष गया इन्हों आत्मा निरंजन निराकार बनी गयो पर जे मोख्ष न थी गया इन्हों मतलब आत्मा निरंजन निराकार बनी शके छे छे नहीं समझायच बहु मोटो भेज छे बेमा आतमा सिद्ध थाई शके छे अत्यारे छे नही साची के वाद खोटी वाद आतमा निरंजन निराकार छे नही आतमा ने निरंजन निराकार बनी शके छे तमारा कर्मोना लिधे जो तमे बनावी शक्क्या तो तमारा नसीब, पड़ आत्मा निरंजन निराकारच्च बध्धाना इपॉसिबल नथी, तो तो बध्धा जीवो मोक्षे जवाना, जवाना के नहीं, तमारी अंदर विर्य हसे तो तमे इन बनावी शक्सो, अनि जे जीवो नथी ज़ करी सत्वद नथी, आज सत्वद नथी, आज सत्वद शब्धाचे नहीं टलेच, जीव सत्व हवे आउसे, राइट? जीव सत्वद शाड़ी हसे, तो ही खुली ने बार आउसे, जेना मा सत्वद नहीं होए, तो ही जई शक्से खरा, नित्य निगोदिया जीवो मा क्यारे तो जारे एना मा सत्वद नथी जागवानू, तो तमे एनने निरंजन निराकर कई री ते कई शक्वानू, तो नि अंदर नो आतमा निरंजन निराकर्च, एतो हमेशा संसारी रहवानूचे या एज जीवतो, क्यारे संसार नो त्याग नथी करी शक्वानू, तो निरंजन बनी सके के नहीं ? बनी सके एनों अर्थे के तमें एम कईदों क्या होय यह शक्के छे ? ना पंचेंद्रिय मन्यूश्य भवी जीव संगनी पंचेंद्रिय छे एपन निरंजन निराकर पोतान आत्माने नधी गरी शकतो जे नौ ग्रिवे एक सुधी पोची गयो साड़ा नौ पूर्वनो ग्नानी पन पोतान अभवी होगना कारणे पोतान आत्माने निरंजन निराकार नदी करी शकतो एननो अरत सूथ यो खबर चे एनि या क्रिया तो एना प्रतिय नी थाई के नी साड़ानो पूर्वनो ग्नान लेवा नी क्रिया चारित्रपालन नी क्रिया संसाथी वीमुग लई ज़े शके के नई पड़ आत्मामा सत्वज नथी वाद समझाईच आत्मामा सत्वज नथी कि मने मारे वीरील्ज नथी, यह ताका तद नथी कि मने मोख्ष जवु चवु चें, हमने हम शी और मारे मोख्श मां जीने बैसुच। जय रहे सत्त्वज नथी तो यह जीव पोताना, आत्माने के अचांग एल्दे मोख्ष करअवी चके ख़रो नप ивается जीव नो मोख्ष पन चे ने जीव नो संसार पन चे चे कि नहीं तो बच्छी आत्मा निरंजन निराकर पन चे ना आत्मा निरंजन निराकर नथी पन बोलो कई शंका आवे अजर अमर छे पन आत्मा अजर अमर न थी पन तू समझी ले वाद आजे आज़ा वाद तू क्लियर कर जो आत्मा अजर अमर जोई ने तो संसारी जीव नो मोख्ष थाय थाय ने थाय बदन सिद्धो सिद्धो गणी छे जो आत्मा अजर अमर वोई तो आत्मा अजर अमर ये द्रश्टिये के तमे जीव जीव पुदगल छूटे छे आत्मा मर तो नथी ए रिधा अजर अमर पारी जर्मा मर वने ये लाई शके जीव ए रिता अजर अमर ए रिता अजर अजर अच्पफफथ क्या यू अब दने के से सू कर यू जो जो कि हूँ स्कूल गयो तो हूँ आजे स्कूल गयो जो तह न बोला वे बद्दा क्या छे दादी हूँ स्कूल गयो तो स्कूल मा शू कर यू बोल जल्दी आजे फर्स दे ने फर्स शो स्कूल ना कंकू कंकू कर लीचे कंकू चांद लो करें चे श्कूल मा चाय चाय करी मने क्यों स्कूल गयो निटले जो मज़े आवी दादी पूचे मज़े आवी के बहुं मज़े आवी के तो काले जवान हों चे स्कूले आज पहलो दिवस तो स्कूल ना तो आपने एक जरीते एक ही जगह एक ही सिस्टम में आत्मा के लिए कि एकांत नियम कभि भी नहीं हो सकता है क्लियर हो रहा है आजर क्लियर हो गया ना बहुत अच्छा से हो जी तो संसारी जीव ऐसे बहुत से जीव है अभवी जीव जाती झीव अभव्य जीव भगान ने बोलेैं बन सकता था कि नहीं हाँ पर ये कांथ नियम है और एकांथ नियम तो पॉसिबल ही नहीं है ना है तो जो करा सकते हैं अपने आत्मा को मोख्ष वो ही सत्वर्शाली और विर्यांत राय का वो अंत करेंगे बाकी नहीं प्रबर आपको यह बतादू के बाखी के criticism शीना वो तो आट कर्म बाधें भी नहीं है यह Inc यह ना हम जाती पहब का बढ़ का इस जाती पहब का आई शाकरमब बंद नि यहांदा आई तो और टालीस मिनिट तक तो उनकी आयू रहे की नहीं ना ख़बी बोलो रहे की क्या है तो हर आर्टालीस मिनिट परियाप्ति बान देंगे बंदी तो वापस वो फिर से मरके वापस उसी जगा जनम ले लेंगे लेंगे ना वह आयू बानते भी नहीं है वो खाली साती कर्म का बंद होता है उनका अगर उनको क्योंकि उनको वो यह जाती से बाहर ही नहीं निकलना है आयू कैसे बानते आयू खतम हुआ तो बाहर निकलेंगे ना आप समझ सकते हो ये बात निजोद के नित्य já निजोद के जीव की आयू निज्टय निजोद में खतम होगी तो बाएर निकलेंगे को समझ में हा रहा है कि वहां के आयू कर दो था याने करने हो उनको आयू लूर्मकर तो बंस पादना ही नहीं है और आयू उसे का बंद जिसमें नहीं पड़ेगा वो कितने उनका वीरियो होगा क्या अंदर विरियां त्राय को वो तोड़ पाएंगे क्या नहीं तोड़ी नहीं पाएंगे और नहीं नहीं बनता ही जाएगा उनको ठीक है तो अब यहां पर पर्मात्माने जवब दिया की याचित भोजी निर्गरण्त जिसने भौका निरोध किया है समझ में आ रहा है एक तो पहले तो आप सम्यक दर्शन के बाद वेरागी बन जाओ वेरागी बन जाओ, याचित भोजन करने वाले साधू बन जाओ और फिर आप भो का निरोध करो, भो के विस्तार का निरोध करो संसार को प्रहीन करो, संसार वेदनिय कर्म को भी प्रहीन करो संसार को व्युचिन करो चिन्न भिन करो संसार वेदनिय कर्म को व्युचिन करो ठीके और अपना प्रयोजन सिद्ध करो प्रयोजन पूर्ति के लिए करणिय कार्यों को सिद्ध करो साथ में वो कर्म भी करो तो ही आप तिर्यन चादी अन्यस्वरुपों को प्राप्त नहीं करोगे ठीक है तो सिद्ध की बात की है सिद्ध तब ही हो पाओगे जब आप संसार को प्रहिन करो संसार वेदनिय कर्मों को प्रहिन करो संसार को व्युचिन करो संसार वेदनिय कर्मों को भी व्युचिन करो आपको संसार और संसार वेदनिय कर्म दोनों बता है, देखो ध्यान से सुनों, ये दो चीज साथ में कैसे गई, क्यों गई, संसार भी साथ में जा रहा है, वेदनिय कर्म भी साथ में जा रहा है, कैसे जा रहा है, समझ में आ रहा है, संसार होगा तो वेदनिय कर्म होगा ही हो समझ में आ रहा है संसार में वेदनिय कर्म के अलावा कुछ है नहीं तो संसार बढ़ा तो वेदनिय कर्म अवश्य बढ़ेंगे संसार घटेगा तो ही वेदनिय कर्म घटेंगे और वेदनिय कर्म और संसार घटाने के लिए वीर्य ज्यादा स्फूरन होगा तो ही वेदनिय को सहन कर पाओगे और गटा पाओगे बराबर इसलिए विर्यांत राए के बगेर संसार भी नहीं घट सकता संसार का वेदनिय कर्म भी नहीं घट सकता समझ में आ गया हाँ तो वेदनिय कर्म का सबन इससे बहुत ही गहराई से जुड़ा हुआ है है ना हाँ अब आगला टॉपिक है संयम और तपका सकंदक परिवराजक की कथा है और उसका आगे क्विश्चन आ रहा है तो यह हम अगले क्लास में ही करें हाँ क्योंकि पूरी नई कथा है नया कात्या येन सब गोतर सकंदक नाम के परिवराज की बात है और वो रुगवेद, यजुरवेद, सामवेद, अथर्ववेद, चारो वेद, इतियास, छठा निघंटू और ये सब का रह से वो जानता था तो उसने आके प्रशन किया और उसी के उपर से फिर उसने दिक्षा ली उसका पूरा वणन है वो अगले क्लास में ही क ठीके? ठीके, बोलो कोई प्रशने तो बोलो? यहाँ, ठीके तो फिर कले लेते हैं, बड़ाब? यहाँ, चोल, जै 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 जै